नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक ऐसी सांदर मसीन और इस मसीन से होने वाला सांदर यूनिक बिजनस आइडिया लेकर आया हूँ जी हाँ दोस्तों एक सांदर बिजनस और उस मसीन से होने वाली सांदर बिजनस और यूनिक बिजनस लेकर आया हूँ दोस्तों यह business है जो आपका low investment वाला business है दोस्तों यह business low investment से high profit वाला business है दोस्तों इस business के लिए आपको कोई बड़ी जगह लेने की आफ सकता नहीं होगी दोस्तों यह business आप आसानी से घर बैटे बैटे भी कर सकते है दोस्तो, खास बात यह है कि इस बिजनेस को करने के लिए आपको कोई ट्रैनिंग लेने की आफ सकता नहीं होगी चलो दोस्तो, टाइम को वेश्ट किये बिना वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि यह मसीन किस परकार से कारे करती हैं, कितना माल तयार करती हैं दोस्तो, मसीन का वीडियो शुरू करने से पहले, मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा कि जो भी हमारे चैनल पर नहीं आया है, मैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले पास मैं गंटी का बेटन दे रखा है, उसे प्रेश करना ना भूले, जिससे के आने वाले न्यू नोटिपिकेशन जल्दी से जल्दी प्राप्त हो तो दोस्तो, आज हम आपके साहत आए हैं, पंजाब इंजिनिरिंग कॉर्पोरेशन में जि हाँ दोस्तो, आज हम पंजाब इंजिनिरिंग कॉर्पोरेशन में आए हैं, और दोस्तो, आज हम एक ऐसी यूनिक मसीन और एक यूनिस बिजनेस के बारे में बात करने वाले हैं, उसका नाम है कोकोनेट मिल मसीन जी हाँ दोस्तो आज हम कोकोनेट गेंडिंग मसीन के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यह मसीन किस परकार से कारे करती है और कैसे माल को निकालती है दोस्तो अब हम इस मसीन के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों यह मसीन होती हैं जो बड़े बड़े कोकोनेट के होते हैं उनको छोटे छोटे पीसने में बहुती सायक मन होती हैं दोस्तो मैं आपको इस मसीन की कुछ खास बात बताता हूँ यह मसीन बहुती अच्छी तरीके से कार्य करती है और बहुती अच्छी तरीके से माल को छोटा छोटा करती है जी हाँ दोस्तो यह मसीन होती है जो सिंगल फेज की विजली पर आदारित होती है इसलिए दोस्तों आप इस मसीन को आसानी से गर के किसी भी कमरे में या किसी कौने में आसानी से चला सकते हैं दोस्तों खास बात यह हैं कि इस मसीन के निचे वाइबरेशन पेर लगा हुआ होता है जिससे कि यह मसीन वाइबरेट नहीं होती है दोस्तो इसमें कहीं परकार की मसीने भी आती हैं दोस्तो आप वीडियो में देख रहे होंगे कि कहीं परकार की अलग अलग तरह के आपको मसीने बताई गई है दोस्तो इस मसीन के साथ में कहीं भी चीजे दी जाती है जिससे कि मसिन साप करने के लिए ब्रस, मसिन स्टाटर, ब्रस वगेरा सबी आपको इसके साथ में उप्रब्द कराया जाता है दोस्तो अब आप इस बिजनस से माल को तो तयार कर सकते हैं अब दोस्तों आपको यह बताना होगा कि इस business को किस परका से start करना है और दोस्तों माल तयार करने के बाद आपको किस परका से marketing करनी है और किस परका से माल को बेचना है तो दोस्तो आपको सबसे पहले मसिन को खरिदना होगा और मसिन से ये माल तयार करना है फिर दोस्तो आपको पता ही होगा कि आज कल के लोग होते हैं उनको काम जल्दी से जल्दी खतम करना होता है तो दोस्तों आज माल सब बार से लाते हैं तो मार्केट में आप इनको छोटे-छोटे करके कोकोनेट को थेली में पैक करकर किलों की थेली हो आदव किलों की थेली हो सब में पैक करकर आप मार्केट में मार्केटिंग करने के लिए जाते हो तो आप आसानी से इनको सेल कर सकते और साथ साथ में आप अपने मॉले या गाम में कह सकते हूं कि हम कोकोनेट ग्रेंडिंग मशीन हैं हमारे पास जिसे हम कोकोनेट को ग्रेंडिंग करते हैं तो दोस्तों वह सब आपके पास ही आएंगे और कोकोनेट ग्रेंग इससे आप इस मशीन से आसानी से कमा सकते हैं और आपको पता ही होगा कि आज कल के लोग के सुध्य खाना पसंद करते हैं तो सब आपके पास ही आएंगे और स्वधे सी काम ही कराएंगी दोस्तों अब इस मशीन के प्रोडक्शन या कैपिसिटी की बात करूं तो यह मशीन एक गंदे में 30-35 किलर कोकोने आसानी से पीशता दोस्तों अगर आप इस मशीन को खरीजना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक में मैंने कंपनी के नंबर दे रखे हैं जिससे आप बात करकर इस मशीन को आसानी से खरीज सकते हैं और इस बिजनस के बारे में कोई जानकारी प्राप्ट करना चाते हो या फिर और बिजनस इसके बारे में जानकारी प्राक्त करना चाहते हो तो मैंने description box में number नुद में दीए जिसे आप बात करका सभी प्रकार के जानकारी प्राक्त कर सकते हैं छलो दोस्ते हम इसी परकार से आगे के वीडियों में मिलते हैं जैंध, जैंभाराइब